हेलो विनर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? हम तो आप सभी लोगों की दुआओं से बिल्कुल ठीक हैं और आपके लिए लेकर के आ गए हैं static awareness quiz segment और ऐसे क्विज क्वेश्चंस जो कि नॉर्मली बहुत कम जगह पे देखे जाते हैं, लेकिन एग्जाम्स के लिहाज से इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम ये सेगमेंट आपके लिए शुरू करें, हम आप सभी लोगों को आपकी ढेर सारी दुआओं, प्यार, सपोर्ट और बड़ा बड़ा सैक्रिफाइस जो आप हम लोगों के सफलता के लिए करते हैं, उसके लिए हम आप सभी लोगों को दिल से धन्यवाद देते हैं। और चलिए अब इस बात के साथ शुरू करते हैं हम अपना ये सेगमेंट। पहला क्वेश्चन है, मुगल बादशाह अकबर का जन्म अमरकोट में किस वर्ष हुआ था? आंसर 1542 यानी 1542 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुध ग्रह का एक दिन पृथ्वी पर कितने दिन के बराबर होता है? ठीक है, आंसर होगा 90 दिनों के बराबर। ठीक है, 90 डेज, एक दिन बुध ग्रह का पृथ्वी पर 90 दिनों के बराबर होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस युद्ध में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेजों से लड़ते हुए शहीद हो गई थीं? आंसर काल्पी के युद्ध में। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधार कला शैली का विकास किसके समय में हुआ था? आंसर कुषाणों के समय में। अगला सवाल, भारत का प्रथम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? आंसर तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र, जो कि महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ठीक, पूछा जा सकता है कि जो तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है वो किस राज्य में स्थित है? आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र। जितने भी इस तरह के इंपॉर्टेंट होते हैं ना, जैसे कि ये प्रथम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है तारापुर, इसका पूछा जा सकता है बैंकिंग एग्जाम में, है ना, तो ये याद रखिएगा आप, महाराष्ट्र राज्य में है ये। नेक्स्ट, नालंदा विश्वविद्यालय को किसने बनवाया था? आंसर कुमार गुप्त प्रथम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भागीरथी और अलकनंदा किस स्थान पर मिलकर गंगा बन जाती हैं? आंसर है देवप्रयाग में। देखो, वैसे तो ये अलग-अलग नदियां हैं, भागीरथी और अलकनंदा, लेकिन जब ये देवप्रयाग में आती हैं तो वो एक साथ मिल जाती हैं। तो जब ये एक साथ मिलती हैं तो क्या बन जाती हैं? गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलोढ़ मिट्टी में किस प्रकार के पदार्थ अधिक पाए जाते हैं? आंसर, कार्बनिक पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, लैटराइट मिट्टी में कौन से तत्व अधिक पाए जाते हैं? आंसर, लोहा और सिलिका, यानी आयरन और सिलिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की त्रिज्या सर्वप्रथम किसके द्वारा मापी गई थी? आंसर है इराटोस्थनीज द्वारा। ठीक है, ऐसा ये व्यक्ति विशेष था जिसने क्या किया कि पृथ्वी की त्रिज्या को नापा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी की अनुपस्थिति में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? आंसर अरुणा आसफ अली द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लासी के युद्ध के दौरान बंगाल का नवाब कौन था? Answer Sirajuddaula. Next question, Narmada और ताप्ती नदी के जल को कौन सी पर्वत श्रृंखला विभाजित करती है? तो देखिए, नर्मदा नदी बहती कहाँ पे है? एकदम सही कह रहे हैं, मध्य प्रदेश में। ठीक है, जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ शहर है, है ना। अब मध्य प्रदेश की ही तो पर्वत श्रृंखला होगी जो कि नर्मदा और ताप्ती नदी के जल को विभाजित कर सकती है। तो मध्य प्रदेश की पर्वत श्रृंखला कौन सी हुई बताइए? अरे वाह, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग, वेरी गुड। चलिए अगला सवाल देखते हैं। गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियां भारत के किस राज्य में स्थित हैं? आंसर मेघालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप पर स्थित है? आंसर होन्शू द्वीप। कौन से द्वीप पे? होन्शू। नेक्स्ट, प्याज में कौन सा तत्व पाया जाता है? आंसर फास्फोरस। नेक्स्ट, हीरा का क्रांतिक कोण कितना होता है? आंसर चौबीस दशमलव चार डिग्री। नेक्स्ट, वर्षा की छोटी छोटी बूंदें किसके कारण गोल होती हैं? आंसर पृष्ठ तनाव के कारण, जिसको हम लोग बोलते हैं सरफेस टेंशन। नेक्स्ट, वायु का बुलबुला जल में किस लेंस की भांति व्यवहार करता है? जब वायु का बुलबुला जल के भीतर होता है तो वो किस लेंस की तरह व्यवहार करता है? अवतल लेंस की तरह। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैसें किस अवस्था में विद्युत की कुचालक होती हैं? आंसर सामान्य अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जनवरी 1999 में कितने देशों ने यूरो को अपनी मुद्रा के रूप में स्वीकार किया था, यानी अपनी आधिकारिक मुद्रा मान लिया था यूरो को? आंसर है 11 देशों ने। ठीक, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विजय स्तंभ भारत के किस राज्य में स्थित है? देखिए, हमने जानबूझ के इस तरह से क्वेश्चन लिखा है। आंसर होगा राजस्थान। अब विजय स्तंभ जब भी लिखा जाता है तो लिखा जाता है चित्तौड़ का विजय स्तंभ। तो चित्तौड़ का विजय स्तंभ आप लोग बता ही लीजिएगा कि राजस्थान में है, ठीक है। लेकिन हमने इसलिए जानबूझ करके यहाँ पे बोला है कि विजय स्तंभ भारत के किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो ये इस तरह के क्वेश्चन को आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, वेग परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? आंसर त्वरण। नेक्स्ट, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? आंसर चालन। नेक्स्ट, बिना शल्क वाली मछली कौन सी है? Answer cad fish. Next question, Bharat का सबसे बड़ा चांदी उत्पादक राज्य कौन सा है? Answer Rajasthan. Next question, roses in December नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Answer M C Chagla. Next, Amsterdam से कौन सी नदी गुजरती है? आंसर एक्सटेल। नेक्स्ट, प्रथम विदेशी जिन्हें वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? आंसर खान अब्दुल गफ्फार खान। ये किस देश के रहने वाले थे? अगर ये पूछा जाएगा तो आप लिखिएगा पाकिस्तान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किस रंग का होता है? आंसर लाल रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंद्रधनुष के मध्य में कौन सा रंग होता है? इंद्रधनुष के मध्य में कौन सा रंग होता है? आंसर हरा। अगला सवाल, किस लेंस के जरिए सूर्य के प्रकाश को संकेंद्रित किया जा सकता है? आंसर अवतल लेंस के जरिए। नेक्स्ट, किस शहर को विश्व का अपरिवर्तनीय नगर कहा जाता है? आंसर रोम शहर को, जो कि इटली देश की राजधानी है। Next question, national defence academy का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इस तरह के क्वेश्चंस ना बैंकिंग के एग्जाम्स में बहुत आते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा खड़गवासला, याद रखिएगा। तो दोस्तों, इस तरीके से हमारे static awareness का ये सेगमेंट यहीं पे खत्म हो गया। लेकिन फ्रेंड्स, बिना गिफ्ट लिए आपसे यहाँ से हम जा सकते हैं क्या?
नहीं खिसकेंगे ना। <laughs> बिल्कुल सही। तो हमें चाहिए आपसे बहुत अच्छा स्वास्थ्य हो आपका, आपके सपोर्टर्स का भी और आपके परिजनों का भी। इसके अलावा आपको, आपके सपोर्टर्स को और आपके परिजनों को ढेर सारी खुशियाँ मिलें और साथ ही आपको, आपके परिजनों को और आपके सपोर्टर्स को ढेर सारी सफलता मिले। आप हमसे शेयर ज़रूर कीजिएगा इनको, ताकि हम सेलिब्रेट कर करके आपकी खुशियों को खरबों गुना ज़्यादा बढ़ा सके, है ना? आखिर इस काम में मज़ा जो आता है। हम्म तो इसी बात के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे, जिसकी बदौलत ना सिर्फ़ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का झंडा निरंतर गाड़ते जा रहे हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे, दिल से प्यार भरा नमस्कार।
Can. Fit.